खुदा खारत करें सब मेरी वज़ा से हुआ है मेरी वज़ा से छे महीने का किराया चला गया सोने के सिक्य चले गए ढूंड करी रहूंगा समी को इस्तंबूल शेहर इतना बढ़ा है आखिर एक बंदे को कैसे ढूंड लोगे तू ये मुझ पर छोड़ दे आप मैं कुछ ऐसे लोगों को जानता हूं जो उसे ढूंड सकते हैं फिकर नहीं करें क्यों नहीं बेटा ऐसे करते हैं तुमारी अमा और महले के सारे लोगों को साथ लेकर ढूंडते हूं से मैं सब समार लूँगा बाबा देखो लड़के मुझे कातिल बनाना चाते हो हां भूल क्यों नहीं जाते हैं समी को भूल जाओ नाम भी मत लेना एक ऐसान करोगी परियान सुबा से रोना दो ना मचाया है बहुत हो गया दुनिया छोटी है अल्ला बहुत बड़ा है जल्दी या फिर देड़ से वो आदमी मिल जाये मुझे तो अपने हाथ से उसे वहाँ उस ग्रिल पर नहीं लटकाया तो तुम सब कवा रहना और मेरी बात याद रखना अपना नाम जलाल उस्ताथ सुपता रख लूँगा जलाल ठीके बाद में जो अपना नाम रखना है रख लेना लेकिन अब ही क्या करना है ये सोचो देखना वो कुछी दिर में पुलीस भी लेकर आजाएगा फिर क्या करोगे मेरे पास सिर्फ पचास ही है तुम भी अपने पैसे निकालो और तुम भी जाव लेकर आओ ये ड़ीजे ये मेरे पास सब भी यहीं है मेरे पास सोब बस यहीं पैसे है ये जलाल के अंदर रिजिस्टर में कुछ पैसे पड़े है कुछ नहीं है, खुद देख लो रिजिस्टर खाली हो चुका है तुम समझती हो ख़जाना चुपाया है मैंने जलाल लेकिन जलाल इनी पाथ तो चोड़ो उसे अभी वो परिशान है अकेला छोड़ दो उने कुछ देर बाद बात कर ले ना उनसे तो परिशानी की बात तो है ना मामू लाइट कट गई तो क्या होगा बिल कितने का ये बताओ पांच हजार का क्या एक प्लैन है मेरे पास जलाल जलाल यहां ना क्या है कहां से है इतने पैसे महले वालों से जमा किये हैं उन सब का बहुत शुक्रिया लेकिन ये पैसे लटा दोने एक मिर्ट जलाल एक मिर्ट ये क्या कहा तुमने जलाल जब मुझे कर्ज के पैसे अदा करने थे तो तुम ही ने मदद की थी ना मेरी हां और बार बार निहात का कर्ज भी तो हमने ऐसे ही अदा किया था ना याद नहीं तुम्हें फूल कही गया तुम ठीक कह रहे हो पर यह मम्किन नहीं यह तुम कैसी बाते कर रहे हो यार अगर आज तुम यह कुबूल कर लोगे तो तुम्हारे तमाम मसायल हल हो जाएंगे और उनके पैसे भी आसाने के साथ लोटा सोगोगी मैं तो नहीं लोटाओंगो जाकर कह दो उनसे पूरे मुहले को इखटा करो और लोटा दो उनके पैसे क्योंकि मैं तो लोटाने वाला नहीं हूँ पैसे पैसे रख लो जलाल ऐसे बेज़ती होगी उनकी ले लो ठीक है मगर मैं बहुत जल्द महले वालों का सारा कर्ज उतार दूँ मैं समझे तुम देखो ये खर्ज है और तुम दोनों गवा भूलना मत वो तो बात की बात है अब तुम ये पैसे रखो जैसे हम तुमें नहीं जानते हैं चलाओ ले लो हाँ हाँ एक मिनिट बस मैं भी आए हाँ नहीं हो रहा मुझसे बरदाश क्योंकि चिसे तो मजाग कह रहे हैं वो किसी की जिन्दगी का सबसे बड़ा सच है तुम्हारा चोटा सा वो मजाग किसी की जिन्दगी है हिल्मी चाचा ने और मैंने अपना घर चलाने के लिए जी है वो जिन्दगी तुम्हें क्या लगता है कि अपना घर चलाने के लिए बच्पन से काम करना कोई मजाग है मेरे और मेरे बाबा के लिए बच्पन से हकीकत है ये बात समझे तुम मैं तुम्हारी बाते इतने गौश से सर्ट इसम रही थी कि मुझे लगा तुम्हारा बच्पन भी मेरी जैसा था पुद फर्स हो तू जैंपियन, क्या हुआ, क्या सोच रहा थो बस कुछ खास नहीं है मुझे किसी ने कुछ कहा था, बस वह यादा आगी, मैं कुछ कहा क्या कहा था बें कुछ भी खास नहीं है, चलो आज़ा, आज़ा Let's enjoy guys Girls, आतिश को कहीं देखा है तम लोगों ने? नहीं हमने नहीं देखा आतिए आदेश मैं यहाँ हूँ बाबा जरा हाल तो देखो अपना अटाओ अपने सर से यह चीज चीज नहीं है यह ट्रॉफी गोर से देखिये आजी तो जीती है पर तो हमें इसमें फूल उगाने पड़ेंगे किसी काम तो आएगा इस ट्रॉफी मैं अगर फूल लगाना चाहेंगे बात यह है कि सारा गार्डन छोटा पड़ जाएगे इसके लिए इनाफ चिछोरे कहींगे पार्टी जोवर निकल जाओ तुम सब यहां से ऐसे क्या देख रहे हो सब दफाओ जाओ यहां से बात सुने दोस्तो हमारी पार्टी अब यहां खत्म नहीं हुई यह पार्टी कहीं और कंटिन्यू करेंगे हम जीत का जशन मनाना तो हक है ना भी भाई क्या कर रहे हैं आप दोस्तों के सामने तो बेज़ती ना करें क्या किया है मैंने अभी तो मैंने कुछ भी नहीं किया अभी तो मैंने बहुत इज़त और इतराम से निकाला है उसे यहां से लेकिन तुम भी देख ले ना कुटे की तरह दुम हिलाता हुआ जबान निकालके मांगता हुआ आएगा मेरे पीछी भाई खुदा की वास्ते इफसुन एक लम्हें के लिए भी आदिश का साथ नहीं चोड़ना कुछ भी हो मुझे खबर करती रहना समझ की शूर मिच्चू प्लीज ऐसे नहीं करो पीछे मत बढ़ा करो इस तरह ऐसा हो इनी सकता नहीं नहीं पूरा यकीन है कि किसीने मेरी एब फाइल में वाइरस डाला है कैसे हो सकता है कि कोई मेरी पसंद न करे कोई न कोई नया आइडिया जरूर आ जाएगा मेरे मिच्चू जानी को जरूर किसीने इसमें बग सेट किया है मैं मैं तोड़ हूँ नहीं इसकी तो किस्ते बाकी है तुम भूल गए हो क्या हमने इस इंस्टाल्मेंट पर लिया है हाँ ठीक कहा इससे जेब में रखो पहले हाँ सब ठीक है बेटा तो परिशान क्यों लग रहे है ऐसे ही बिजली के बिल के लिए महले वालों से चंदा करना पड़ा है वो ही सोच रहा हूं बस शुकर आदे करें कि हम बिल बढ़ने के काबिल तो हुए हाँ खुदा का शुकर है लेकिन अगले महीने क्या करेंगे पैसे तो है नहीं और किरायदार भी भाग गया है खैर अब हमें एक फैसला करना है बच्चो इसलिए हम सब यहां जमा हुए है बात दर असल यह के हमें अपने सब कुछ बेच कर गाहाँ वापस जाना होगा नहीं बाबा ऐसे कैसे वापस जा सकते हैं हम लोग शायद यहां पर शायद वायद कुछ नहीं और जिल्लत उठाने की हिम्मत नहीं है अब तो कब तक सोचा है बाबा कुछ ही महीनों में आईशा का डिप्लोमा होने ही वाला है ग्रेजवेशन होने के बाद हम इस्तनबूल को अलविदा कह देंगी यही सोचा है बाबा क्या मुझे भी लेके जाएंगे हाँ बिल्कुल तुम यहां अकेले छोड़के जाने के लायख नहीं हूं धमीर क्या तुम कुछ नहीं कहोंगे बेटा हाँ मैं भी कुछ कहना चाता हूं अगर बाबा की इसासत हूँ तो मैं इसासत देती हूं बच्चे की भी ज़रा सुन दो तूम ठीक है मैं सुन लेते हैं हाँ दमीर कहो जब सब कह रहे हैं तो मैं भी कुछ कहना चाहूँगा आप सबसे क्या ख्याल है सबर से बैठो शुए हाँ ठीक है पहले दमीर की सुन लेते हैं फिर मैं बाद में बोलो सुन रहा हूँ मैं दमीर शुक्रिया मैं जो बात आप से कहना चाहता हूँ मतलब पेटे की बात समझ कर नहीं सुनिएगा बलकि उस तीन नसल पुरानी दुकान का वारिष समझ कर सुनिएगा जिसे आप फरोख करने की ठीक है दमीर जो कुछ तुम कहना चाहते हो मैं समझ गया हलकान होने की जरूत नहीं पेटा सरा उससे कहने तो दो अभी तो शुरू भी नहीं हुआ हो ठीक है अमी सुन लेते हैं कहो बाबा आप आप कह रहे थे ना कि हलकान नहीं लेकिन आप ही बता है जानते हैं कि मैंने बच्पन से सीखा है उस तंदूर पे काम करना दमीर ठीक है तुमने काम सीखा है लेकिन अभी तक किया नहीं है ठीक है अगर तुम कोई और नोकरी देखना चाहते हो तो कर लो बाबा क्या बात बोलने की इजाज़त देने के बाद मौका भी देना चाहिए दिया मौका तुमे शुक्रिया मैं अपने खांदानी हुनर पे फखर करता हूँ बाबा और आप मुझे वहां काम ही नहीं करने देते थे हत्ता कि अपना होमगर्ट भी दुकान पीकिया करता था दोस्तों के साथ भी उसी दुकान के सामने खेलता था जिन्दगी की पहली महबब भी इसी दुकान के सामने हुई मुझे याद नहीं कैसे दुकान के सामने पिटा था मेरा मासूम बच्चा कम से कम वो बाते तो मत दोह रहा हैं अम्मी देख रहे हैं ना आप हाम मी, अच्छा चले छोड़े इन सबको, उसी दुकान के सामने, आईशा भी तो मिली थी न हमें, याद तो है न आपको, ये बिल्कुल दुकान के सामने थी ठीक कहा भाई ने, अगर वो दुकान ना होती, तो आप सब लोग मुझे कैसे मिल पाते भला बेटा, ये तो नसीब की बात है, दुकान तो सिर्फ एक जरिया थी बिल्कुल ठीक कहा आपने बाबा, लेकिन अगर उस दिन वो दुकान बंद होती, तो मुझे किसी और दुकान के सामने छोड़ दिया जाता यानि मुझे कौन ढूनता, मौसन भाई के तरह मेरे पास आश्या करता हुआ, कौन आता जरह सोचे तो आप लोग तुम हमारे घर की बुल-बुल हो, प्यारी सी बुल-बुल अरे मेरी बुल-बुल, मेरी चेकती बुल-बुल यह जरूरत सही तो कह रहा है मिठ्व, अगर दुकान नहीं होती तो मुझे इतना अच्छा और साथा शोहर के से मिलता यानि बात छोटी सी है वह दुकान हमारी लाइफ का हिस्सा है कहने का मक्सट यह है कि इस घर की छत ने हमें नहीं जोड़ा उस दुकान ने जोड़ा है मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि ना ही ये घर बिगेगा और ना ही वो दुकान बिगेगी अब ये दुकान मैं संभालूँगा भाई मैं तो अपने पोते का साथ दूँगी ठीक है फैसले का हग तुम ही को है लेकिन बताओ इन्हें बताओ इन्हें तुम बेटा कि इसकी लड़की कितनी हरापा है एक लाव जौड नहीं गया कसम खाती उन्हें अपनी बेटी के कि अगर इसने खाती की है तो मैं इससे सजा दूँगी और भूर जाओंगी कि ये मेरी बेटी है प्रोपन जौगी के लड़ जाए परोसा मत दोना कभी नहीं थोड़ू का मुबारक को बच गए हुँ दुकाल नहीं दिक्री मेरे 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 जा रहे हैं मेरे भाई मैनेरजर सहब क्या इरादा है आप हम बेटा फैसला तो कर लिया तुमने अर्श शमीदस की तरह हम माम से यूरीका यूरीका करते भाग तो निकले हो लेकिन आगे के बारें बताओ कि क्या करोगे कैसे करोगे किस तरह करोगे ये ज़्यादा है और ये बताओ कि उस छोटी से दुकान से पूरे घर को समाल सकते हो तुम अर्शमीदस यानि पहाड़ वाला उट कहा है तुम्हें उट की बात नहीं कि मैं अर्शमीदस कहा है सौरी इतने खुशी में समझ ही नहीं मुझे है असी और रोना साथ साथ आ रहे मुझे कंफ्यूस हो गए मामू मैं आपकी बात का सीधा जवाब दूगा अब देखे हम खास मानती बनाते हैं जो हमारे लावा कोई ने बना सकता लेकिन मैं इस बारे में कुछ और सोच रहा हूँ हमें अपने काम में और बहतरी लानी होगी ताकि पूरे शाहर में हम नंबर वन हूँ मैं ऐसे समझाता हूँ मिसाल के तौर पर अम्मी के इलाके की मानती हम अपने मैनियू में शामिल कर सकते हैं सीरियस बात कर रहा हूँ मजाग नहीं हाँ अम भी सीरियस है मतलब अम्मा के खांदान वाली मानती है असल में मानती होती ही नहीं वो नहीं रख सकते दुकान पे, उसको बूल जाओ, छोड़ू क्या मतलब, क्या मतलब? शायद इने पता नहीं है, सिनोप के मानती ही असल मानती होते हैं, असल मानती ये क्या किया भाई आपने, जंगे अजीम शुरू करवाती है आलती से हो गई परियान देखो, मैं जानता नहीं, तुम्हारे नस्दीक मानती क्या है, मैं उसमें पढ़ना नहीं चाहता लेकिन जंगलों में बसने वाले, गोस्ट को ठैलियों में लपेट के, मानती का बिड़ा घरक करके, मानती बनाने वालों को मैं नहीं मानता मुझे तो सोच कर भी खुसा आता है बलक ऐसी चीज तो लाइक ही नहीं है, मानती कह लाने के इतना जानती हूँ कि असल मानती सिर्फ सिनोप में ही बनती है केसरी में सिनोप केसरी सिनोप मेरा मुल्कुन ये जबर्दस ना रहा है मेरे समान यहां क्यों पढ़ा है? यासमीन जैर, हमने सिर्फ आहो के लिए तुम्हें यहां कुछ दिन रखा था. लेकिन अब बस, अब मजीद तुम्हें यहां हम नहीं रहने दे सकते. यार, दोस्ता मैं चानती हूँ. क्या मैं एक हफ्ते के लिए आई थी और काफी टाइम रुख गई लेकिन तुम्हों बाबा की कंडिशन तो चानते हो ना? उनकी वज़ा से कर देखनें का टाइम ही नहीं मिला मुझे. बस थोड़ा सा वक तोर देदो मैं घर डून लूँगी. और वैसे भी एलेक्ट्रिसिटी, गैस किबिल्ज और किचिन की समान की पैसे तो शेयर किये हैं न मैंने? बात पैसो की नहीं है. तो फिर बात क्या है? तुम से बदबू आती है. है? क्या? तुम जैसे ही घर में आती हूँ, हर तरफ अद्रक लेसिन की बूँ आने लगती है. इसलिए कि मैं तुम जैसी अमीर नहीं हूँ. और मुझे कॉलेज फीस जमा कराने के लिए किजिन में जॉब करनी पड़ती है. हाँ, तो हम क्या कर सकते हैं? मेरे बॉइफ्रेंड ने तुम्हें रेस्ट्राउन में टिप दी और यहां फ्लैट में भी देखा तो मुझे से ब्रेक अप कर लिया. तुम्हारी वज़ा से मेरी लाइफ में मसले पैदा हो रहे हैं. ये कैसी बाते कर रही हो तुम लोग? ये जैसे लोग हमें भी फकीर समझ रहे हैं. मैं बस गरीब हूँ. कोई फकीर नहीं हूँ. एक ही बात है. वैसे भी गरीब को लोग फकीर कहते नहीं, लेकिन समझते तो जरूर है ये जानती हो न दो. तो बहतर है कि अपनी सच्चाई एक्सेप्ट कर लो. पता है कि सच्चाई क्या है? तो वो क्या है? तुम सब के सब घट्याँ. और हाँ, ये मास्क अपने चेहरे से बिलकुल मत उतारना. वरना असली चेहरे नजर आजाएंगे लोगों को तुम्हारे. इस वक्त मैंने लिस्टाब तो निक्याना फोन करके. वो सुबह जिस जॉब का जिकर किया था वो अभी तक अवेलेबल है क्या? बहुत खूब आईशा. मुझे इस सफाई का अंदाजा नहीं था. बहुत शुक्री आपका. मैंने सुना है कि तुम मेल रेसिस भी बना लेती हो. पछले साल मेल कलेक्शन में ही एक्जानिक्टाइबल है. मैंने सल्मा को बहुत पसंद आया था वो. अगर तुम ने सल्मा का रेफरेंस ना दिया होता तो मैं कभी तुम्हें फिटिंग रूम मैनेजमेंट ना देती. कस्ट्रमर तुम्हारा वेट कर रहा है. जल्दी जाओ. ठीक है मैं भी जाती हूं. बहुत शुक्री आपका. बहुत शुक्रियों. तुम यहां पर क्या कर रहे हो? अपने लिए सूट खरीदने आया हूं मैं यहां. बताओ कैसा लग रहा हूं? इतने बड़े शहर में कोई और चगह नहीं मिली तुम्हें क्या? बिल्कुल. बिल्कुल मिली थी. लेकिन वहां पर तुम मौजूद नहीं थी. तुम यहां थी बस सुनो, सुनो. मैं किसी और के लिए नहीं. तुम्हारे लिए आया हूँ यहां. अगर जरा से भी शर्म बाकी होती न तुम्हें तो मेरे पीछे नहीं आते इस तरह से तुम्हारे अलफाज लेक रहे हैं मुझे. ऐसे एक कस्म से. जूटी कस्म कहोगे तो मार डालूगी मार चुकी हो पहले हैं. चिछ छोड़ा. एक चांस तो मिलना चाहिए. चांस तो लग से मिलता है. लग तो मुझे चैंपियन मना दी रही हाथ छोड़ो मेरा. पांच मिनट दे दो जिन्दकी छोड़ों को तुमारे लिए. कैसे समझोगे तुम? क्या? यही कि मैं तुम्हारे टाइप की लड़की नहीं. चुला पर ठीक है. ऐसे करो तुम पांच मिनट बे समझा दो कि तुम किस किसम की लड़की हो. हो सकता काम हो जाए. मेरे खाल से पांच मिनट तो बहुत जादा है एक लंभे में समझा सकती हूं मैं अपने बारे में. और कैसे करोगी यह? बिलकुत पहले की तरह हो और कैसे? अब तो समझ गए ना तुम? हाँ तो कैसे चल रहा है सब? अच्छा है. अच्छा है. आश्या ने बहुत अच्छे तरीके से मेरा नाप ले लिया है. जबर देस्ट. यह कुछ पागल लडगी है या. इश्च की मार पड़ी यह लगता है इश्च हो जाएगा. हाँ तुम तो बड़ अच्छा कर रही हूँ? अकेले केले खाना का रही हूँ हाँ? तुम अब यहां क्यों आगए? यहां आया हूँ तुम्हारे लिए. लो? क्या ही है? टेलेफोन नंबर. मेरा नाप है यह सूट के लिए. अगर तुम्हारी बॉस तुम से पूछ लेती है तो यकीनन मुश्किल में पड़ जाती है तुम. चलो, से यू. जी बैदम. मेरा बिल ले आएंगे प्लीज? बिल तो पे कर दिया उनोंने. क्या वाकरी? आप मेरा बिल मुझसे पूछे बगार केसी और से कैसे ले सकते हैं? यह बताएं कितना मिल था मेरा? 180 रुपर. बढ़ा है. यह लीजिए. एंड कीप दे चेंज. बलके टिप क्यों दूँ? बनती ही नहीं है. यार आइशा, लोग देख रहे हैं. आप सबसे. दर असल इन्होंने मेरा बेल दिया है, तो खुले पैसे वापस करें इधीने में. प्लीज डून्ट माइन, हमारा थोड़ा जगड़ा चल रहा है आपस में, ओके? आइशा! सोचना भी बद कि तुम्हारी गाड़ी में आखर बैठ जाओंगी मैं. आइशा जमुस ठीक है, ठीक है. ठक गया हूँ. बहुत ठक गया हूँ, आईशा. हाँ, तो मैं भी ठक गई हूँ. मैं तो अपनी लाइफ की बात कर रहा हूँ तुमसे. मेरी सिंद्गी मैंने कुछ भी रियल नहीं है. तो मुझे क्या बता रहे हूँ, हाँ? इतना पैसा है तुम्हारे पास तो जाकर किसे साइकॉलोजिस्ट को क्यू नहीं दिखाते हो? मुझे साइकॉलोजिस्ट नहीं, प्यार चाहिए लाज के लिए. बहुत ही घेजी पिटी लाइन है लड़की, आप भी सुन लेती हैं क्या ये सब? हमेशा ऐसी क्यो रेक्ट करती हो? तुम्हें तो मेरा भाई ही देख लेगा और वह मुझसे भी ज्यादा बूलता है. अग मेरा असल मसला तुम्हारी लाइफ से है. देखो तुम भले बहुत अच्छी होगे, लेकिन मुझसे दूर रहूँ. चीप फर्माई, एल मिस्तार. आतिश बेटा, फोरण दुकान पर पहुचो. जा एक बहुत बहुत बड़ा मसला हो गया, बटा. कमीना मुझसे कह रहा था कि मुझे कुबूल करने में हर्ची क्या है. तुम्हारी मुहपत की जरूरत है, मुझे आश्या और पता नहीं क्या क्या कह रहा था. तंग आ चुकी हूँ, कसम से बहुत तंग आ चुकी हूँ. रखती हूँ फोन. कैसी हो तुम? ठीक हूँ. कोई तंग कर रहे हैं? नहीं तो भाई, क्यों पोच रहे हैं? पिर फोन पर ऐसी बाते क्यों कर रही थी? ऐसा कुछ भी नहीं है भाई. वो सर्पल का बोईफरेंड धाना मुसके बारे में बात कर रहे थे. वो बहुत तंग करता है उसे. मुझे लगा तुम अपने बारे में कह रही थी. अरे नहीं भाई, ऐसा कुछ भी नहीं है. हाँ, हाँ, ठीक है. मुझे तुम पर पूरा यकीन है. लेकिन खयाल रखना है, ठीक है? जी, जरूर. यह सब क्या हो रहा है? यह लोग तुम्हारी गाड़ी उठाने आ है, आतिश बटा. इसके लीगल ओडर है हमारे पास, मुस्टर आतिश. इसलिए आप हमें रोक नहीं सकते. लाए मुझे दिखाने यह डॉक्यमेंट्स. ठीक है, ठीक है. क्या ठीक है, आतिश बटा? तो ऐसा कैसे होने दे सकते हूँ? छोड़ दें फिलिम उस्ताद, छोड़ दें. मैं जान चेकों कि इसके बीचे कौन है? चाहिल पागल पागल! इससे बचाए कोई! You're making me sick. तुम्हे तो बहुत पहले ही मर जाना चाहिए था. तुम्हारे अंकल भी तुम्हे मुझसे बचा नहीं पाएगा. बताओ, तकलीफ हो रही है. बाबाय, वैस सब क्या करें है? भाबाय, यह सब क्या करें है आप? वही जो बहुत पहले करना चाहिए था मुझे अगर तो आप मुझे नाखुश करने की बात कर रहे हैं तो वो तो आप बहुत अरसे से करते हुए आ रहे है मेरे साथ बताये नया क्या है सुए तुम नाखुश हो वाकी नाखुश हो क्या बात है, तुम्हें तुम्हारी मर्दी की हर चीज मिली है, क्या नहीं है तुम्हारे पास, बाप नहीं है बुर। बहुत पैसे हैं आपके बास, एक बाप खरीद किला दे हम मुझे, वो बाप जो मुझे से प्यार करें, जिसके बस वक्त हो अपने बेटे के लिए, उसकी बीमारे में शायद मैं दिमारदारी करने जाता हूँ, और मा तो मेरी थी ही नहीं, मर चुकी, बहुत दौलत है आपके काम करो, तुम तो डॉक्टरी छोड़ कर बैठ गई, ये कैसे कर सकता है कोई, और किस के लिए किया ऐसा, ड्राइवर बनने के लिए, रेसिंग मेरा पैशन है, सुना आपने, कभी सोचा भी हाँ नहीं है, कि जागर अपने बेटे के शौक को एक बार देख दो लूँ कि जि अगर, तुम्हारा बेटा भी मेरे जैसा होता, तो फिर, तब तुम समझ सकते मुझे, बताईए कैसा बेटा हो मैं, बाप को कबर तक ले जाने वाला उसका अपना ही बेटा, आपका बेटा बहुत मौटी है आसिफ सहाब, अभी तो बहुत चुटा है आसिफ सहाब, ये बहुत जनूनी है, अभी तो टीनेजर है ना आसिफ सहाब, ये वुमेनाईजर है, अभी जवान है ना आसिफ सहाब, फिर क्या हुआ, तुमने जाने कैसे सब को हहरान कर दिया, ना जाने तुम कैसे डॉक्टर बन गए, लेकिन फिर डॉक्टरी भी छोड़ दी, तुम्हें कारोबार में शामिल किया, मुझे बैंक करप्ट करके उस दिलों की तरह भाग निकले, वो बहुत शर्मिंदा है आसिफ सहाब, ओ, अब मुझसे स्पॉयल चाइल्ड बिहेवियर भरदाश्ट नहीं होगा, बहुत हो गया, मिस्टर आसिफ गर्दन तक भर चुके हैं, रेसि बस ठीक है, कहना के जाते हैं आप कहीं, वैसे कहतों आप बहुत कुछ चुके हैं बाबा, एहसान फरामोश, दफाओ जाओ, निकलो, मैं तुम्हारा चेहरा नहीं देखना चाहता, रुके हैं, रुके, मेरे उपर, आपके कुछ ऐसानात है, जो मुझे वापस करना है, ये ले, ट्रेडिट कार्ड्स, ये रहे आपके पैसे, तुम, इस पुजिशन में हो के ये सब कमा सको, हैं, आउकात क्या है तुम्हारी, बस भाई, बस, आप दोनों के एक दूसरे की नफराच चता हैं, गा चुकी हो, अब बस, ये लोटाना भूल किया था, आतिश, बात सुनो बेटा, अगर आज चले गए तो वापस फिर कभी नहीं आ सकोगे, नहीं जाओ बेटा, जाना दे मुझे पपप, प्लीज, आतिश, अच्छा, ठीक है, ऐसा करोगे तुम आज इस टोन हाउस में स्टे करो, मैं भाई से बात कर लेते हूँ, नहीं रहना मुझे पपपो, ठीक है, नहीं रहोंगा मैं, मुझे इस शक्स से जुड़ी हुई कोई चीज नहीं चाहिए, तो फिर कहा जाओगे मेरी चान, कहा जाओगे, मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन जहाँ इस शक्स की नजरों से दूर रहोंगा ना, ठीक है, जब तक किसी और घर का इंतिजाम नहीं हो जाता है, उस वक्त तक रह लो. कहां ना मैंने नहीं रहना चाहता हूँ यहां, नहीं रहना चाहता हूँ यहां, यह खर, वो घर, और दॉलत, यह सारा पैसा शान और शौकर दूसी के तो है, मेरा क्या है इसमें? अच्छा ठीक है, ठीक है, समझ गई, रिलाक्स, ऐसा करो कि आज तुम अपने दोस्त की साथ रह लो, कल तक मैं कोई अरिजमेंट कर दूँगी, मैं सब कर लूँगा, फिकर मत कीज़े, हाँ बेटा, तुम कर सकते हो, मुझे पता है, इसमें कोई शक नहीं, मैं चानती हूँ, लेकिन तुम इस वक्त बहुत गुस्से में हो, इसलिए चाहती हूँ के रिलाक्स हो के सोचो, आप मुझे वैसे क्या समझ रही हो, मुझे क्या कोई छोड़ा बच्चा समझ रखा है, जो अपना ख्याल नहीं रख पाऊंगा, आतिश पागल हो गयो, क्या, आपने मुझे आ अटिकल के डिगरी को भी एक कोने में डाल दिया है, तो फिर समझाएं जागे कि मुझे कोने में धकेलने की कोशिश नहीं करें वो, क्यो मेरे साथ कभी बैठकर मेरे इंटरस को नहीं सुना उन्होंने, आतिश, देखो, तुम अपने बाबा को कभी-कभी खालत समझते हो, बिल्कुल है, सही समझता हूँ में, इस चक्ष ने कभी मुभबत से नहीं देखा भी नहीं मुझे, और उदर बहुत मुभबतें दिखाई जाती है, क्या हुआ, आसिफ साहब का बेटा डॉक्टर बन गया, कौन सा दिखावा है है, रेस का घोडा हूँ में, ठीक है, डॉक बाबा, आप क्या कह रहें यहां पर, मुखले वालों ने देख लिया तो मजाग उड़ाएंगे, कि जलाल सहाब अपनी बेटी के साथ यहां कपड़े धुलवाते फिर रहे हैं, और तो वाले काम कर रहें, इस तरह से कहेंगे आपके बारे में सब, मजाग कौन उड़ाएगा पता है, जिसे यह नहीं पता है कि बाप का फर्स क्या होता है, जो मदद करना जाने, मदद लेना नहीं, बच्चे, बीवी, बुज़र, सब की मदद करें, हाँ, हाँ, ऐसे ही, हाँ, क्यूंकि अपने खानदान को जोड़ कर रखना उसी का काम है, कभी प्यार, कभी गुसा, हर तरीखे से ही, पूरे आशियाने को जोड़ कर रखना, समझी, ये बाते बनाने वालों की सोच क्या है, मतलब मर्द का दबदबा और रोब होना चाहिए, ये क्या बात हुए, लानत भीजो, क्या आप बात करते हैं, क्या हुआ, सोच रही हुँ कि आपके जैसा लड़का मुझे कहां और कैसे मिलेगा शादी करने के लिए, अरे मेरी बच्ची, फिकर नहीं कर, देखो, तुम भी तो हमें मिली गई न, है न, हाँ, आप, बैट कर, बात करते हैं, आप, मेरी प्यारी बेटी, देखो, बाप बेटी मिलकर अपने सीक्रेट्स बताएंगे, ठीक है? जी बापा, मेरी प्यारी बेटी, देखो, मुझे यकीन है, बहुत जल तुमें, वो इनसान मिल जाएगा, जो सिर्फ तुमारे लिए बना है, एक फराग दिल इनसान, बहुत मस्बूत, बहादूर, तंद्रूस्त, समझो, जैसे, बिलकुल वो कहानियों में, शहजादा होता है न, बिलकुल वैसे ही, जब तुम कहो, तो वो चान भी तोड़कर ला दे, तुमारे लिए, कोई इतना ताखतवर, जो तुमारे लिए ओंची चटान को पिगला द तुमें अपने बाबा के घर से, अपने महल में ले जाए, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए कोई ऐसा लड़का जो जाकर चान तोड़कर लाए और पहार पिगला दे, कोई आइरन मैन नहीं चाहिए, मेरा मतलब मुझे कोई नहीं चाहिए, मेरे हीरो मेरे बाबा है न, हाई मेरी प्यारी बच्ची ये मेरी किस्मत थी जो तुम मिली खुश हो मैं क्योंकि आज तक तुमने मुझे कोई दुख देने वाली बात नहीं की इस दर्वाजे पर तुम्हारी शिकायत लेकर कोई नहीं आया कभी स्कूल की सबसे होनियार स्टूडन्ट थी तुम हमारा फखर हो तुम कोताईय हमने किये बेटा तुमने कभी नहीं की हम तुमसे बहुत खुश हैं अल्ला तुम्हें हमसे राजी रखे ये क्या कह रहे हैं आप आबाबाजान मैं बहुत खुश हो इस बात से जाता है उसकी कोई मजबूरी हो जो हम नहीं जानते भूलो मत ये अगर आज हम यहां हैं तो उसी मजबूरी की वज़ा से मतलब तुमारे दिल में उनके लिए शिक्वा है तो अपने बाबा की खातिर उन्हें माफ कर दो तो अच्छा है हां परिशान मत हो आप बाबा बादा करती हूं बादा करती हूं कि अगर कभी वो सामने भी आ गया तो कुछ नहीं कहूंगी में उन्हें तुम कि इतने प्यारी बेटी हो आजा मेरे पास कुछ मेरे बाबा मुझेस जो चाहें जब चाहें लेसकते हैं लेक्न मेरी चेंपिंशिप नहीं लेसकते हैं अगर से कैना आपकी शॉर्ट से बात कर लेंगे मैंने इश्टिहार देखना घर का उसे के लिए तुम्हेर शादी चुदा हो खुदा कर शुक्र है कमारी को घर जे ब्लेट में लेकर हो तुम शादी कर सके लो मुझसा अपार्टमेंट के लिए आज की किस्त देखने के लिए शुक्रिया अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो कमेंट और शेर करना न भूले